गट्टु की दादी गट्टु चिंकी काफी खुश थे और खुश होकर घर में इधर उधर भाग रहे थे क्योंकि बात ही ऐसी थी पापा को कॉल आया था कि दादी गाउं से उनके पास आने वाली थे पापा पतायो ना दादी कब आने वाली है? अरे उनकी ट्रेन छुटी भी नहीं और तुम शुरू हो गय डॉंट वरी ट्रेन आने से पहले ही मैं स्टेशन पहुंच जाऊंगा ओके लेकिन गट्टु चिंकी कहा मानने वाले थे वो तो बेसबरी से दादी का इंतिजार कर रहे थे दादी तो मेरे साथ सोएगी नहीं मेरे साथ सोएगी ऐसे कैसे वो सिर्फ मेरी दादी है ये क्या तुम्हारे अकेले की थोड़ी है वो मेरी भी दादी है है ना मम्मी हाँ बाबा वो तुम्हारी भी दादी है वो तुम दोनों की दादी है देखा, वो मेरी भी दादी है, हाँ लेकिन वो तुमसे भी ज्यादा मेरी दादी है, नहीं, वो तुमसे भी थोड़ी और ज्यादा, बहुत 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 ज्यादा मेरी दादी है और फिर से जगडा शुरू, दोनोंने मम्मी की नाक में दम करके रखा था मम्मी दादी मेरे साथ सोईगी ना नहीं नहीं बिल्कुल नहीं वो किसी के साथ नहीं सोईगी मैंने उनका कमरा तयार किया है वो उनके कमरे में सोईगी ये सुनकर गट्टू जिंकी रोने लगे फिर मम्मी मुस्कुराते हुए बोली अच्छा बाबा ठीक है तुम दोनों अपनी दादी से पूछना वो बताएंगी कि वो कहां सोईगी अगर दादी ने कहा कि वो उनके अपने कमरे में सोईगी तो दादी ऐसा कहेगी तो हम अपना कमरा छोड़कर उनके कमरे में सोने जाएंगे दादी, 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 बस दादी की ही रट लगाए बैठे हो सुभा से गट्टू चिंकी, मैं पहले ही बता दे रही हूँ दादी को ज़ादा परिशान नहीं करना वो जितनी कहानिया सुनाएंगी उतनी ही सुनना और चुप-चाप सो जाना ऐसे ही बातो बातो में समय बीतता चला गया और दादी के आने का समय हो गया पापा दादी को लेने स्टीशन निकल गये जैसे ही पापा गये गट्टु चिंकी दर्वाजे पर खड़े हो गये बाबले हो गये हो तुम दोनों पापा पारकिंग में भी नहीं पहुचे और तुमने दर्वाजे पर डेरा जमा लिया आदा घंटा बीद गया और गट्टु चिंकी दर्वाजे पर खड़े खड़े बाते करने लगे बहुत टाइम हो गया पता नहीं कब आएंगे तभी अचानक पापा आ गए पापा काफी हताश और नराज मालूम हो रहे थे वो अकेले आये और आकर सोफे पर बैठ गए पापा के बैठते ही गट्टु चिंकी ने सवालों की बोचार कर दी पापा दादी कहा है आप अकेले कैसे आप तो दादी को साथ लाने वाले थे ना ये सुनकर पापा नाराजगी में बोले सोरी बच्चो मैंने स्टिशन जाकर दादी को कार में बिठाया और कार घर की तरब गुमाई फिर फिर क्या हुआ हम पहुच नहीं वाले थे कि तभी दादी बोली गट्टू चिंकी मुझे बहुत सताते हैं मैं तुम्हारे घर नहीं आऊँगी निखिल के घर जाऊँगी ये सुनकर गट्टू चिंकी को बहुत तीज रोना आ रहा था फिर? फिर क्या? मुझे दादी को निखिल अंकल के घर छोड़ना पड़ा ये सुनकर तो गट्टू चिंकी पर मानों दुख का पहार तोट पड़ा दोनों फुट फुट कर जोर जोर से रोने लगे कि तभी अचानक एक आवाज आई बच्चो रोती हुए गट्टू चिंकी के कानों पर एक प्यारी सी आवाज पड़ी और उन्होंने जट से दर्वाजे की तरफ देखा दर्वाजे पर दादी खड़ी मुस्कुरा रही थी उनके पीछे काफी सारा सामान लेकर सोसाइटी का वाच्मेन खड़ा था दादी को देखकर गट्टू चिंकी दादी के तरफ भागे और रोते रोते दादी को बिलग गए दादी रोते हुए गट्टू चिंकी को चुमने लगी दादी क्यों चली गई थी आप निखिल अंकल के घर? हम आपको कभी नहीं सताएंगे आपसे बात भी नहीं करेंगे लेकिन प्लीज आप निखिल अंकल के घर जाने की सोचना भी मत अरे किसने कहा मैं निखिल के घर गई थी मैं तो बाहर वाच्मेन के साथ खड़ी थी ये शैतानी तुम्हारे पापा की है क्यों रे? क्यों सताया तुने मेरे बच्छडों को? सौरी मा, सौरी गट्टु जिंकी ये आईडिया तुम्हारे मम्मी का था हम लोग बस तुम्हारे रियक्षन देखना जाते थे सौरी बच्चों, आ गई है न दादी अब रोना बंद करो मम्मी, हम आपसे कभी बात नहीं करेंगे कट्टी उसे छोड़ो, तुम मेरी तरफ देखो देखो, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या-क्या लाई हूँ वाच्मिन समान रख कर चला गया दादी फ्रेश होकर आई और गट्टु जिंकी के सामने बैठ कर एक-एक पोटली खोनने लगी दादी ने गट्टु जिंकी के लिए बहुत से उपहार लाए थे उसमें गाओं के खटे मिठे बेर चरपटी इमली, धेर सारी देशी घी से बनी मिठाईया और बहुत सारे खिलोने थे ये, ये कार मैं देवी मा के मेले में गई थी ना वहां से लाई और और ये, ये गुडिया ये गुडिया तो मैं बनारा से लाई पता है गंगा जी में डुपकी लगा कर आई हूँ मैं इस प्रकार एक-एक कोटली खोलती गई और खा खा कर खिलोने देख देख कर गट्टु चिंकी का पेट भर गया ठैंक्स दादी, लव यू लव यू तू ऐसा कहकर दादी ने दोनों को वाहों में भर लिया गट्टु चिंकी दादी से बेहत प्यार करते थे और दादी को भी गट्टु चिंकी से बेहत लगा उधा तीनों भी एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते थे दादी, आप मेरे साथ सोईगी नहीं, मेरे साथ अरे-अरे, मैं तुम दोनों के साथ सोजाऊंगी वो कैसे? मैं बीच में सोऊंगी और तुम दोनों मेरी गोद में, ठीक है? रात हुई तो गट्टु चिंकी दादी की गोद में सो गए दादी, कहानी सुनाओ न काउनसी? जिससे नीन्द आ जाए वो, या फिर जिससे नीन्द भाग जाए वो नीन्द तो बिल्कुल नहीं आनी चाहिए दादी हमें रात बर आपसे धेर सारी कहानिया सुननी है अरे ना बाबा ना तुम ऐसा करोगे तो मैं निखिल अंकल के घर चली जाओंगी ये सुनकर गट्टुचिंकी नाराज हो गए अरे बच्छडो, चहरे का रंग क्यों उड़ गया तुम्हारे मैं तो मजाग कर रही थी चलो, कहानी सुनाती हूँ हाँ, सुनाओ न एक था राजा, एक थी रानी एक था राजा, एक थी रानी दोनों मिल गए, खतम कहानी क्या दादी, ये चीटिंग है आप हमेशा ऐसा करती हो ओके, सॉरी अब सच्ची मुच्ची की कहानी सुनो विलासपुर के महाराजा के दो बच्चे थे राजकुमार का नाम था गट्टू और राजकुमारी का नाम था चिंकी दोनों दिन भर महल में इधर-उधर भागते और दास-दासियों के साथ शैतानिया करते-फिरते इस प्रकार कहानी शुरू हुई और कहानी सुनते सुनते ही गट्टू चिंकी सो गए या देखकर धादी मुस्कुराई और दोनों से लिपट कर सो गए